हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और कर्मचारियों के लिए मैं अभी-अभी बड़े जो चार अपडेट आए वो आपको देने वाला हूँ, जिनमें आपकी सैलरी पेंशन, आपके फिटमेंट फैक्टर, आपके एटीन मंथ्स का डीए डीआर का एरियर्स पे भी बड़ा अपडेट है। साथ ही साथ आपको मैं फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस यानी कि जो आपको चिकित्सा भत्ता मिलता है उसके ऊपर भी अभी अभी एक बड़ी अपडेट आई है, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए आप हमारे चैनल पर इसी तरीके से। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को ज़रूर प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। पहली बड़ी खबर की तरफ आपको लेके चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, पहली जो बड़ी खबर आ रही है वो आपकी मार्च मंथ की सैलरी और पेंशन से रिलेटेड है, क्योंकि अभी पेंशनर्स बहुत सारे कमेंट कर रहे हैं कि उनकी पेंशन अभी जो है उनके खातों में अभी क्रेडिट नहीं हुई है, जिसके चलते वो परेशान हो रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपकी पेंशन जो है या फिर आपकी जो सैलरी है आपके खातों में कल जिनकी नहीं आई है, मोस्टली वो पेंशनर्स की पेंशन अभी खातों में नहीं पहुंची है। तो आज जो है अब अब आगे आने वाले दिनों में कभी भी उनकी पेंशन जो है उनकी खातों में क्रेडिट कर दी जाएगी। अगर इस वीक आपकी पेंशन नहीं आती है तो जो है नेक्स्ट मंडे में आप जो बैंक में जाइए और आप वहाँ पर जाके आप फिज़िकली पता करिए जाके कि आपकी पेंशन क्यों नहीं आई है। वैसे ऐसे बहुत कम पेंशनर्स होंगे जिनकी इस वीक के लास्ट तक जो है सभी की पेंशन खातों में नहीं आए। अब चलिए दूसरी बड़ी खबर की तरफ लेकर चलते हैं। दूसरी बड़ी खबर आ रही है आपकी फिटमेंट फैक्टर को लेकर के। आपको जानकारी के लिए बता दूं, या आपको पता ही होगा क्योंकि मैं प्रीवियस वीडियोस में भी फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी को लेकर के जो खबरें आते रही हैं वो आपको बताता रहा हूं। तो आपको सबको पता है कि सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशंस के हिसाब से आपको 2.57 गुना के बेसिस पर आपकी जो मिनिमम पेंशन है वो नौ हज़ार रुपये तय की गई थी सातवें वेतन आयोग के नियम से। साथ ही साथ जो कर्मचारी हैं यानी जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ हैं उनकी बेसिक सैलरी जो है मिनिमम अठारह हज़ार रुपये तय हुई थी। लेकिन इसके बाद में अलग-अलग यूनियंस हैं, फेडरेशंस हैं और अलग-अलग जो भी कर्मचारियों और पेंशन पेंशनर्स के ग्रुप्स हैं वो सरकार से इसके रिगार्डिंग लगातार जो है बातचीत करते रहे हैं कि उनका फिटमेंट फैक्टर जो है 2.57 गुना से बढ़ा करके 3.68 गुना तक किया जाए, जिससे पेंशनर्स और कर्मचारियों दोनों को एक बड़ी राहत मिल सके। बेसिकली आपको पता है कि फिटमेंट फैक्टर से ही सैलरी और पेंशन तय होती है, उसी से वो डिसाइड होता है। अगर फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी होगी तो आपके कर्मचारियों और पेंशनर्स के बेसिक सैलरी और बेसिक पेंशन में भी बढ़ोतरी पूरी पूरी संभव है।
अगर वाकई में 3.68 गुना होता है तो ऐसे में पेंशनर्स और कर्मचारियों का बेसिक पेंशन जो है नौ हज़ार रुपये से बढ़ करके तेरह, साढ़े तेरह हज़ार रुपये बढ़ सकती है। साथ ही साथ जो है कर्मचारियों की बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार रुपये तक बढ़ोतरी की जा सकती है। लेकिन अभी ऐसा कुछ भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है और जब तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आता है तब तक ये चीज़ें जो मीडिया में आ रही हैं और वो ऐसी चीज़ें आती रहेंगी जब तक कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया जाता है। अब चलिए एक और बड़ी खबर की तरफ लेके चलते हैं। जो नेक्स्ट बड़ी खबर आ रही है वो आ रही है फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस पर। जी हाँ दोस्तों, आपके चिकित्सा खा जो भत्ता है वो आपको प्रोवाइड कराया जाता है ऐसे पेंशनर्स को जो कि non C G H S areas में रहते हैं और वहाँ पर पेंशन उनके खातों में आती है, लेकिन वहाँ पर जो है ओ पी डी मेडिसिन्स की जो खर्चे हैं उनके चलते एक हज़ार रुपये उनको जाता है।
कराया
लेकिन पेंशनर्स की हमेशा से फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस को लेकर के यूनियंस और साथ ही साथ पेंशनर्स के जो फेडरेशंस हैं उनकी लगातार रिक्वेस्ट रही है कि सरकार जो है फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस को एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके चार हज़ार या तीन हज़ार रुपये तक करे, क्योंकि इस टाइम पे ओपीडी जो मेडिसिन है उनका खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके चलते एक हज़ार रुपये उनको बहुत कम पड़ते हैं और जिसके चलते अपनी पॉकेट से खर्च करते हैं। और सरकार से रिक्वेस्ट रही है कि सरकार जो है एक हज़ार रुपये से जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस है उसमें बढ़ोतरी करे। हालांकि एक स्कोवा की मीटिंग हुई थी पिछले कुछ महीनों में, जिसमें सरकार की तरफ से ministry of health and family welfare की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट आया था कि मैटर जो है अंडर कंसिडरेशन है और आगे आने वाले दिनों में इसमें बहुत कुछ देखने को मिल सकता है, पॉजिटिव हो सकता है और जिसमें कुछ ना कुछ बढ़ोतरी देखने को ज़रूर मिल सकती है। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, इसको शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब।